जम्मु कश्मीर के श्रीनगर में आतंकियों ने एक बार फिर से सुरक्षाबलों को निश्वाना बना कर हमला किया है श्रीनगर के हरिसिंग स्ट्रीट पर आतंकियों ने एक ग्रेनट फेका है ये सीधी तस्वीर इस वक्त हम आपको श्रीनगर से दिखा रहे है श्रीनगर के लाल चौक पर ग्रेनट ब्लास्ट के बाद जो सुरक्षा बल हैं उनके जवान वो सतर्क हो गए है ये देखिए ये तस्वीर जहां पर ग्रेनट ब्लास्ट हुआ है एक वक्ति की मौत बताई जा रही है दस से जादा लोग गायर बताई जा रहे है गायरों को अस्पताल पहुचा दिया गया कुछ की हालत जादा गंभीर बताई जा रही है आपको बता दे धारा 370 हटने के बाद से लगतार जो है जिस तरीके से जम्मु कश्मीर में धीरे धीरे पाबंदिया हटाई गई है उसके बाद 15 दिनों के अंदर अगर हम देखे तो ये दूसरी बाद ग्रेनट अटैक जो है वो किया गया है लेकिन यहां पर आम लोग भी जो है वो इस ग्रेनट अटैक में घायल हुए है सीधी तस्वीर श्रीनगर से हम आपको दिखा रहे हैं किस तरह से जवान जो है वो पूरी तरह से तयार है और यहां पर जहां पर लाल चौक के पास ग्रेनट अटैक हुआ है वहां की भी तस्वीर लगातार हम आपको दिखा रहे है कि किस तरह से यहां भारी पुलिस बल तैनात है और भारतिय जवान जो है लगातार यहां चेकिंग कर रहे है किसी तरह कि कोई संदिख्द गतिवधी अगर देखने को मिलती है कोई संदिख्द वेक्ति नजर आता है तो उसे हिरासत मिलिया जाएगा और तफ्तीश की जा रही है यह वो इलाका है जहां देखे किस तरीके स चावनी में तबदील हो चुका है लाल चौक का यह इलाका लोग जो है वो अपने घरों में चले गए हैं सुरक्षा बलो को निशाना बनाकर यह ग्रेनेट अटैक किया गया था लेकिन यह लाल चौक का जो इलाका है यह काफी भीड भाड़ वाला इलाका है और लोग जो है दूसरी बाद आपको बता दे कि ग्रेनेट अटैक जो है वो किया गया है सुरक्षा के पूरे चाक चौबन बंदोबस्त किये गया है लगतार जो भारतिये जवान है और जो जमुकिश्मीर की पुलिस है वो लगी हुई है यहाँ पे चीजे मॉनेचर की जा रही है और तफ मैंने वोई दो देखा बस बागी तो जखमी है कोई मर्भी के सब्सक्राइब मर गया यह ब्यारी था बिचारा मुसल्मान यह खिलोना बेज़ता यह आंसपर्ट मर गया नहीं पे था आंसपर्ट यहां एक दमाका हुआ तो जिसमें बहुत सारे लोग जखमी हुए और एक ब्यारी मुसल्मान भाई हमारा वो शेहीद हुआ आंसपर्ट पे शेहीद हुआ हम तो देखे थे वो खिलोना बेज रहा था पता नहीं चला यह माहूल अन्मोके पे बिगड़ गया